हे गाइस, अस्सलाम वालेकुम and welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज मैं शेयर करने जा रही हूँ मिक्स वेजिटेबल की सब्ज़ी, जिसे कि हम पंचरत्न सब्ज़ी भी कह सकते हैं, जो कि मैं बिल्कुल ही restaurant style में बनाने वाली, जो खाने में बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही यम्मी है। तो झटपट से अपनी रेसिपी को शुरू कर लेते हैं कि इनके लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर आलू, मटर, गाजर, शिमला मिर्च और फूलगोभी को ले लिया है। आप अपनी पसंद की सब्ज़ी को भी इसमें ऐड कर सकते हैं और साथ में मैंने यहाँ पर पनीर को भी ले लिया है। और मसालों का पेस्ट बनाने के लिए मैंने यहाँ पर तीन प्याज और दो टमाटर, साथ में छः से सात हरी मिर्च को भी ले लिया है। तो चलिए इसे बनाना शुरू कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने कढ़ाई में थोड़ा सा तेल को गर्म होने के लिए रख दिया है। हमारा तेल गर्म हो चुका है, तो इसमें हम ऐड कर लेंगे अपनी प्याज को और इसे हल्के से थोड़ा सा सौटे कर लेंगे। अब इसी में हम ऐड कर लेंगे अपने कटे हुए टमाटर को भी और अपनी हरी मिर्च को भी और इसे सॉफ्ट होने तक हम इसको पका लेंगे। और इसमें मैंने ऐड कर लिया है आधा चम्मच नमक, ताकि जल्दी से ये सॉफ्ट हो जाए। इसे हमने ढक के पका लिया ताकि दो से तीन मिनट में अच्छे से ये सॉफ्ट हो जाएंगे, क्योंकि हमें इसका एक बारीक सा पेस्ट बनाना है, इसलिए हम इसे इस तरीके से सॉफ्ट कर रहे हैं। तो बस ये सॉफ्ट हो चुका है। अपनी गैस के फ्लेम को बंद करके इसे हम ठंडा होने के लिए रख देंगे और इसका एक बारीक सा पेस्ट बना लेंगे। तो इसे निकाल कर अब हम साइड में रख देंगे और उसी पैन में थोड़ा सा और तेल डालकर उसे गर्म कर लेंगे। हमें अपनी सभी सब्जियों को फ्राई कर लेना है। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे गोभी को डाल दिया है फ्राई करने के लिए। इसे भी हम सौटे कर लेंगे दो से हाथ दो से तीन हाथ चलाने के बाद। इस पर साथ में मैंने आलूओं को भी डाल दिया है ताकि दोनों साथ में अच्छे तरीके से फ्राई हो जाए। तो आलू को मैंने इसमें साथ में डाल दिया है और इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा हल्दी, ताकि इसमें इसका नमक का फ्लेवर अच्छी तरीके से आ जाए। हल्दी डालने के बाद दो से तीन मिनट तक हम इसे अच्छी तरीके से फ्राई कर लेंगे। जब ये फ्राई हो जाएगा तो इसे भी एक बर्तन में निकाल लेंगे और फिर थोड़ा सा और तेल डालने के बाद हम अपनी बची हुई सब्जियों को भी थोड़ा हल्का सा सौटे कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने शिमला मिर्च, गाजर और जो हरी मटर ली थी उन सबको हमने यहाँ पे सौटे कर दिया है। इसे भी बस दो से तीन मिनट तक ही हमें सौटे करना है। फिर इसे भी हम एक बर्तन में साइड में निकाल लेंगे और फिर उसी उसी पैन में हम थोड़ा सा और तेल डालेंगे और हमें अपने पनीर को भी फ्राई कर लेना है। तो उसमें हम अपने पनीर को भी इसी तरीके से फ्राई कर लेंगे हाई फ्लेम पर। तो हम बहुत संभल कर अपने पनीर को फ्राई करेंगे ताकि जो हमारी पनीर है वो टूट ना जाए। तो इसे हम हाई फ्लेम पर ही फ्राई करेंगे। इसे अच्छी तरीके से फ्राई करने के बाद जब इसमें यह हल्का हल्का जब इसका कलर चेंज हो जाए तो इसे भी हम एक बर्तन में निकाल देंगे और उसके बाद हम अपनी ग्रेवी की तैयारी कर लेंगे। तो इसे भी मैंने एक बर्तन में निकाल दिया है और अपनी कढ़ाई में थोड़ा सा और तेल डालने के बाद सबसे पहले मैंने इस पर खड़े मसाले को डाला हुआ है। तो खड़े मसाले में मैंने यहाँ पे तेज़ पत्ता, जीरा, काली मिर्च और छोटी इलायची और तीन से चार साबुत खड़े हरे लाल मिर्च को ले लिया है। अब उसमें मैं ऐड करूँगी एक चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट और उसे एक मिनट तक पका लूँगी ताकि जो उसका रॉ स्मेल है वह चली जाए। और फिर साथ में मैं इसमें डाल दूँगी जो मैंने पेस्ट बनाया हुआ था टमाटर और प्याज का, तो जार में थोड़ा सा लगा हुआ था, उसे भी मैंने धो के उसमें डाल दिया है और उसे तकरीबन तीन से चार मिनट तक पकने देंगे ताकि जो उनका तेल है वो थोड़ा सा सरफेस पे आ जाए। जब आप देखेंगे तेल सरफेस पे आ चुका है तो अब इसमें हम ऐड कर देंगे अपने और मसालों को। तो यहाँ पर मैंने ऐड कर लिया है एक चम्मच रेड चिली पाउडर और एक चम्मच धनिया पाउडर और आधा चम्मच नमक। इन सबको मिलाने के बाद हमें अच्छे तरीके से मिक्स कर देना है और अगेन इन्हें पकने के लिए हमें ढक के रख देना है ताकि जो हमारे मसाले हैं वो अच्छे से भुन जाए। तो आप देखेंगे कि चार से पाँच मिनट के बाद मसाले जो हमारे हैं वो लगभग भुनाई गए हैं और उस पर जो तेल है वो भी सरफेस पे आने लगा है। जब हमारा मसाला इस तरीके से हो जाएगा तो उसमें हम डाल देंगे एक चम्मच कसूरी मेथी, जिससे कि इसका फ्लेवर जो है वो बहुत ही बढ़िया सा फ्लेवर अब इसे भून इसे भी हम ढककर भून लेंगे।
आता है।
जब हमारा मसाला बहुत अच्छे तरीके से भुना जाएगा, जिसे इस तरीके से हो जाएगा तो अब इसमें हम ऐड कर लेंगे अपनी सब्जियों को, जिसे हमने फ्राई करके साइड में रख लिया था। तो एक एक करके हम अपनी सभी सब्जियों को इसमें ऐड कर लेंगे और इन्हें अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद इन्हें वापस से हम पकने के लिए दो से तीन मिनट तक रख देंगे। और इसमें हम एक कप पानी भी डाल देंगे ताकि जो हमारे आलू और गोभी है वो भी अच्छी तरीके से गल जाए, क्योंकि हमारे आलू और गोभी अभी गले नहीं होंगे, हमने उसे उसे फ्राई किया हुआ था। तो इसमें थोड़ा सा हमने पानी को भी ऐड कर लिया है और उसे फिर ढककर हम पका लेंगे। और इसमें हमने ऐड कर लिया अब एक चम्मच गरम मसाला और इसे बहुत अच्छे तरीके से हम मिक्स करके इन्हें ढक दिया है। और इन्हें पकने के लिए हम रख देंगे तीन से चार मिनट के लिए, जब तक कि हमारे आलू और गोभी गल ना जाए। तो आप देख रहे हैं कि जब हमारे मसाले बहुत अच्छी तरीके से भून गए हैं और हम जो हमारे आलू और गोभी है वो भी बहुत अच्छी तरीके से गल गए हैं, तब इसमें हम ऐड कर लेंगे पनीर को और इन्हें भी बहुत अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे और फिर दो से तीन मिनट तक और इन्हें पकने देंगे ताकि जो इन सब का जो फ्लेवर है वो आपस में अच्छी तरीके से एडजस्ट हो जाए। तो आप देख रहे हैं कि हमारा जब पूरी सब्जियाँ बहुत अच्छे तरीके से पक गई और जो हमारा तेल है वो भी सरफेस पे आ चुका है। तो बस हमारा गर्मा गर्म सा पंचरत्न सब्जी बन के तैयार हो चुका है। इसे गर्मा गर्म हम सर्व करेंगे पराठे के साथ या नान के साथ या रोटी के साथ, या सभी के साथ खाने में बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लगता है। तो अगर आपको भी मेरी रेसिपी अच्छी लगी होगी तो आप भी प्लीज़ इसे ट्राई करिए और अगर आपको ये अच्छा लगेगा तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, लाइक और कमेंट भी ज़रूर से ज़रूर करिएगा।